देखे सिर्फ दो तरह के लोग होते हैं जो अपनी जिन्दगी में हर चीज को लेकर बड़े क्लियर होते हैं बेवकूफ और कटर लोग तो अगर आप कन्फ्यूजड हैं तो आप इन दोनों में से कोई नहीं हैं जो कि एक अच्छा संकेत है निरे बेवकूफ और कटर लोग हमेशा हर चीज को लेकर एकदम शौर होते हैं उनको पता है वो स्वर्ग जा रहे हैं उनमें बस एक ही प्रॉब्लम है कि वो आपको साथ ले जाना चाते हैं उन्हें साथ चाहिए होता है ये एक ऐसी चीज है जो हर जगा चल रही है खास कर पश्चमी दुनिया में पर ये शहरी भारत में भी बढ़ते हुए पहुंच चुकी है वो ये कि आप चाहते हैं कि आपने सब कुछ सोच समझ लिया हो ये ऐसा ही है दिखिए मैं अपने जीवन पर हर समय दोबारा विचार करता रहता हूँ हर समय कि मुझे ऐसे सद्गुरू को जारी रखना चाहिए या मुझे खानसामा बन जाना चाहिए या बस मोटर साइकल के सवारी पर लट जाना चाहिए या कुछ और करना चाहिए या मुझे गॉल्फ खेलना चाहिए, या कुछ और करना चाहिए, या बस ऐसे ही आराम करना चाहिए, क्यों नहीं? मैं हमेशा दोबारा सोचता रहता हूँ, हर रोज, और फिर भी मैं ये फैसला ले रहा हूँ, कि ये करना बहतर है. हाँ, मैं फैसला करके नहीं बैठा हूँ, मैं अब भी कंसिडर कर रहा हूँ, और इसलिए ये बहुमूल्य है, इसलिए नहीं कि मैंने बहुत पहले ये डिसाइड कर लिया था, मेरे पास कोई चोईस नहीं है, मैं यही चीज़ करता रहूँगा क्योंकि मैं इसमें फस चुका हो, अगर वो बस एक ही नतीजे और निणें पर रुख गया हो, तो वो एक बेवकूफ मन है, वो बिलकुल एक लकडी के टुकड़े की तरह है, अगर हर पल वो कंसिडर कर रहा है, तभी वो एक सक्री मन है, ये बस ऐसा है, कि आपने ये चुनाओ क्या, आपने आपको खुशी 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 confused रहना चाहिए, मैं बस इतना ही कह रहा हूँ, लोग confused होकर दुखी हो जाते हैं, क्यूंकि उनकी सोच ये है, कि उनको ऐसा होना चाहिए, उनको लगता है कि सफल लोग बिलकुल clear होते हैं, वो बिलकुल निश्चित होते हैं, उन्होंने अपने न आखें खुली रखता है न, तो ये सोच कि आपका मन बना-बनाया हुआ होना चाहिए, एक नादान सोच है, ये ज़रूरी है कि हर वो चीज जो आप कर रहे हैं, हर पल में ये एक चॉइस हो, तब जिन्दकी खुबसूरत हो जाती है, क्योंकि इसमें बहुत बड़ी खुशी ह क्योंकि आप इसे अभी करना चाहते हैं, मैंने दस साल पहले ये फैसला किया था, इसलिए मैं ये कर रहा हूँ, आप कैसे उसमें थोड़ी से भी खुशी पा सकेंगे, आप जो भी अभी कर रहे हैं, तो आपका ऐसे हर रोज सुबह उठना, कि आपको पता ना हो कि क्या करन मर्जी से है, तब यह आपको आपके हर काम को लेकर जिन्दा रखेगा, क्योंकि आप इसे अपनी मर्जी से कर रहे हैं, आपने ये चोईस अभी ली है, आपने शायद पिछले दस सालों में यही चोईस दस हजार बार ली हो, इससे फर्क नहीं परता, पर आप अभी फिर से एक सक्रिय चोईस ले रहे हैं, ये बहुत महत्पून है, सिर्फ तभी आप जीवन के प्रती जीवन्त बने रहेंगे नहीं तो, मैंने अपना चुनाओ कर लिया था, ये एक बोज बन जाएगा, बहुत समय पहले मैंने चुन लिया था, अब तो मुझे ये करना ही का, ऐसे जीना तो बड़ी बोजिल प्रक्रिया है, तो कन्फ्यूजन कहीं जादा बहतर है उन आदान निशकर्शों या कन्क्लूजन से जो लोग जीवन के बारे में बनाते रहते हैं, बस इतना है कि आपको उस कन्फ्यूजन का मजा लेना सीखना है, हाँ, मैं आपको जाने के लिए बड़ी महनत कर रहा हूँ, हाँ, क्योंकि जीवन के बारे में हर तरह के बेवकूफी भरे निशकर्श हैं, तमाम तरह के बेवकूफी भरे निशकर्श, देखे बड़े लंबे समय से लोगोंने ये निशकर्श निकाल रखा था, कि वो स्वर्ग जाएंगे, ठीक है, मैं अभी एक मुश्किल खड़ी करने वाली चीज उठा रहा हूँ क्योंकि आफगानिस्थान में जैसी इस्थिती है, ये दुनिया में हर किसी को परेशान कर रही है ये स्वर्ख परसंद करने वाले लोग, वो इस धर्ती पर करते ये हैं क्योंकि वो स्वर्ख जाने वाले हैं, इसलिए इस धर्ती पर जो कुछ भी है, उसकी कीमत नहीं है वो वैसे भी स्वर्ख जा रहे है तो अब वो इसको सब के सामने ले आए हैं, ऐसा हमेशा से था पर ज़्यादा तर लोग इसे देखते नहीं है पर अब भूराजनितिक स्थिती की वज़े से वो आपको मूँ चुड़ा रहे हैं हम तो स्वर्ख जा रहे हैं, आप नहीं जा रहे हैं, देखे हम आपके साथ क्या करते हैं मैं तो वैसे भी आपके स्वर्ख नहीं जा रहा मैं आपके साथ स्वर्ग की जमीन जादाद की होड में नहीं लगने वाला आप मुझे अके लिए छोड़ सकते हैं हलो देखे मैं स्वर्ग नहीं जाने वाला तो आप स्वर्ग जाने वाले लोग हैं आपको मुझे निज़र अंदास कर देना चाहिए है कि नहीं, लेकिन नहीं आप नहीं कर पाएंगे, क्योंकि अगर मैं जिन्दा रहा तो आपके जूट को पंक नहीं लगेंगे, आपके जूट को पंक तभी लगेंगे जब आप मुझसे छुटकारा पालेंगे, ना, तो ऐसी चीजें इसलिए हो रही हैं क्योंकि लोगों के पर रोज के जिन्दगी में भी ऐसा ही हो रहा है, किसी को ऐसा लगता है कि यही सही है, बस ऐसे ही एक बेवकूफी भरे निश्कर्श से कितने सारे माबापों ने अपने बच्चों को टॉर्चर किया है, वो उनसे प्यार करते हैं, पर उन्हें टॉर्चर करते हैं और उन्हें हर रोज कूटते हैं, है या ना, वो उनसे प्यार करते हैं, उन्हें अपने जीवन के उजाली की तरह मानते हैं, पर हर रोज टॉर्चर होते हैं, क्योंकि उन्हें लगता है कि ऐसा ही सही है, आप इसे हर प्रॉब्लम ये है कि किसी भी चीज को लेकर प्यार या प्रतिबधिता नहीं है, अगर किसी चीज को लेकर अपार प्रेम हो, तो ये सब कुछ ठीक हो जाएगा, देखे आपको नहतिकता की जरूरत नहीं है, आपको मूलियों की जरूरत नहीं है, आपको नीतियों की जरूरत अगर आप जागरू क्या चेतन हैं, तो आपको इन में से किसी चीज़ की ज़रूत नहीं है, मान लिजे अगर ये संभव नहीं है, तो अगली बेस्ट चीज़ ये है, कि आप में एक गहरा प्रेम भाव हो, अगर आप में ये है, तो फिर आपको किनी मूलियों की ज़रूत नह आपको किसी और चीज़ की जरूत नहीं है क्योंकि जिसको आप प्रेम करते हैं, आप उसका जितना हो सके अच्छे सा ख्याल रखेंगे। उसके लिए कोई नुकसान करने वाली चीज नहीं करेंगे, अगर आप वाकई प्रेम करते हैं तो, अगर ये बस एक आपसी फायदे वाली स्खीम है, थब ये अलग बात है। अपने बजाए औरों की भलाई को रखता है, और कौन खड़ा हुआ है चेतावनियों और खत्रे के सामने, सिर्फ वो जो प्रेम में निवेशित होता है। कौन हुआ है प्रेम करने वालों जितना ततपर, जो कर सके प्रेम के लिए स्वैम को और अपना सब कुछ बलिदान, प्रेम ही है सबसे कोमल और मुलायम सारे मानवी गुणों में। आपको कुछ ऐसा रचना पड़ेगा, अगर आपके पास ऐसा कुछ नहीं है, तो इस मन की ये हर पल हर चीज़ पर विचार और पनरविचार करने की संभावना एक दर्दनाक प्रक्रिया बन जाएगी। नहीं तो ये मन एक असाधारन प्रक्रिया बन जाता है। आपको या तो जागरूक या कम से कम प्रेम करने वाला बनना चाहिए। एक बार आपको ये समझा गया, तब आप देखेंगे कि रोज ये निर्णे लेना तकलीव दे नहीं होगा, बलकि ये बड़ा आनन से भरा और अद्भुत होगा। झाल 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